देखकर चांद रमजान का, खुश हुआ दिल मुसल्मान का चांद को देखू, हाथ में जोडू, करवा चोथ का व्रत में तोडू शुक्र मनाईए कि चांद का कोई मजब नहीं होता, कोई धर्म नहीं होता कभी वो करवा चोथ का चांद बनकर पती की उमर बढ़वा देता है तो कभी रोजे का चांद बनकर अल्ला की अबादत करवा देता है वक्त है अभी रमजान का, और चांद के दिदा से शुरू हो गया है इसलाम का सबसे पवित्र महीना रमजान अब पूरे महीने, मतलब ईद के चांद तक हर दिन रोजे रखे जाएंगे और अल्ला की अबादत की जाएगी रोजा, रोजा भी एक रुकन है मज़भे इसलाम के पांचो अरकानों में से इस पाक महीने में रोजा रखने वाले रोजादार सुबह सादिक से पहले सहरी तक रोजे की नियत से रोजा रखने की शुरुवात करते हैं और ढलते सूरच के बाद इफ़तार करते हैं पांचो वक्त की नमाज में हम उस खुदा से दुआएं मांगते हैं अमन की, शान्ती की, चैन की साथियों इसलाम के अनुसार ये वो पाक महीना हैं जब अल्ला ताला ने अपने पाक किताब कुरान शरीफ को इस जहान में बंदों की रहनुमाई के लिए पेश किया था या भेजा था शायद इसी लिए रमजान महीना रहमतों और बरकतों का है क्योंकि दोजख के दरवाजे इस समय बंद कर जन्नत के दरवाजों को खोल दिया जाता है इस पवित्र रमजान महीने में चोटे से चोटा बच्चा हो या कोई उम्र दराज इनसान हो हर कोई खो जाना चाता है अल्ला की अबादत में रोजे रख कर तो अब अल्ला हाफिज शेयर करते रहिए और हाँ सब्सक्राइब भी करते रहिएगा अगर आपको हमारे वीडियोज पसंद आए तो प्लीज लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें